आदाब, आप देख रहे हैं News Mx और मैं हूं मुनमुन रहमान। एक बार फिर हाजिर हूं आज की ताज़ा खबरों के साथ। सबसे पहले नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। यूएस कमीशन ने कहा, मुस्लिमों को देश से बाहर करने का हथियार है असम का NRC. देश के सैंतालीसवें चीफ जस्टिस बने जस्टिस बोबड़े, राष्ट्रपति ने दिलाई शपथ। श्रीलंका राष्ट्रपति चुनाव में 80% मतदान से गोटाबाया राजपक्षे रहे सबसे आगे। और पेट्रोल के दाम में बढ़ोतरी का सिलसिला जारी, दिल्ली में चौहत्तर पार हुआ पेट्रोल। और आइए अब तफसील से नजर डालते हैं खबरों पर। अंतर्राष्ट्रीय धार्मिक स्वतंत्रता पर अमेरिका की एक फेडरल कमीशन ने कहा कि असम का NRC धार्मिक अल्पसंख्यकों को निशाना बनाने का एक औजार है। यह मुस्लिमों को देश से बाहर करने की कोशिश है। असम के NRC लिस्ट से 19 लाख लोग बाहर हैं। इतने लोगों को बाहर रखे जाने पर US commission on international religious freedom ने कहा कि कई घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय संगठनों ने NRC पर चिंता जताई है और साथ ही ये भी कहा कि ये बंगाली मुस्लिमों के वोट के अधिकार छीनने का सोची समझी चाल है। इस पूरी कवायद से नागरिकता के लिए धार्मिकता की जरूरत स्थापित करने की कोशिश हो रही है और इससे बड़ी तादाद में मुस्लिमों के राज्य विहीन होने का खतरा पैदा हो गया है। पॉलिसी विश्लेषक हैरिसन की ओर से तैयार रिपोर्ट में यूएस कमीशन ने कहा कि अगस्त 2019 में NRC लिस्ट रिलीज करने के बाद bjp सरकार ने ऐसे कदम उठाए हैं जिससे मुस्लिमों के प्रति पूर्वाग्रह दिखता है। इस साल अगस्त में इस रजिस्टर को पहली बार अपडेट किया गया। इसमें 19 लाख लोगों के नाम नहीं थे। इन लोगों को अपनी नागरिकता साबित करने के लिए अब फॉरेनर्स ट्रिब्यूनल में अपना दावा पेश करना होगा। इससे उन लोगों को भारतीय नागरिक के तौर पर स्वीकार किया जाना है जो ये साबित कर पाएं कि वे 24 मार्च 1971 से पहले से राज्य में रह रहे हैं। ये वो तारीख है जिस दिन बांग्लादेश ने पाकिस्तान से अलग होकर अपनी आज़ादी की घोषणा की थी। जस्टिस शरद अरविंद बोबड़े ने भारत के सैंतालीसवें मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ ले ली है। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने जस्टिस बोबड़े के भारत के प्रधान न्यायाधीश के रूप में शपथ दिलवाई। 17 नवंबर को रिटायर हुए पूर्व चीफ जस्टिस रंजन गोगोई ने ही सीजेआई पद के लिए जस्टिस बोबड़े के नाम की सिफारिश की थी। जस्टिस बोबड़े चीफ जस्टिस के रूप में 18 महीने कार्य करेंगे। वह 23 अप्रैल 2021 को रिटायर होंगे। हाल ही में आए अयोध्या के राम जन्मभूमि babri masjid विवाद फैसले की सुनवाई करने वाली बेंच में जस्टिस बोबड़े भी शामिल थे। बतौर सीजेआई जस्टिस एस ए बोबड़े के सामने कई फैसले होंगे जिन पर उन्हें फैसला सुनाना होगा। हाल ही में अयोध्या विवाद पर फैसला आया है, लेकिन इस पर पुनर्विचार याचिका दायर होने का भी निर्णय मुस्लिम पक्ष ने लिया है। दूसरी ओर सबरीमाला विवाद को अब बड़ी बेंच को सौंपा गया है। ऐसे में बतौर चीफ जस्टिस इस बेंच का हिस्सा होंगे।
जस्टिस एस ए बोबड़े का जन्म महाराष्ट्र के नागपुर में 24 अप्रैल 1956 को हुआ। उन्होंने नागपुर यूनिवर्सिटी से कानून में स्नातक की उपाधि हासिल की। 1978 में बार काउंसिल ऑफ महाराष्ट्र में पंजीकृत हुए और उन्नीस सौ अट्ठानवे में वरिष्ठ वकील मनोनीत हुए। श्रीलंका में शनिवार को आठवें राष्ट्रपति चुनाव के लिए 80% मतदान दर्ज किया गया। देश अभी भी लगभग तीन दशक में लंबे गृह युद्ध और सात महीने पहले ईस्टर के दिन यहां हुए आतंकी हमले के घावों से उबर रहा है। संडे टाइम्स के अनुसार मतदान होने के बाद मतपेटियों को मतगणना केंद्रों तक पहुंचाया गया। कुल 12,845 मतदान केंद्रों में सुबह सात बजे से मतदान शुरू हो गया था। श्रीलंका के पूर्व युद्ध रक्षा सचिव गोटाबाया ने घातक इस्लामी हमलों के सात महीने बाद उच्च सुरक्षा के तहत प्राथमिक चुनाव में रविवार को शुरुआती बढ़त ले ली। चुनाव आयोग के अनुसार मुख्य विपक्षी उम्मीदवार राजपक्षे बावन दशमलव सतासी प्रतिशत के साथ आगे थे, जबकि आवास मंत्री सजीत प्रेमदासा के पास गिने गए डेढ़ लाख वोटों में से उनतालीस दशमलव सड़सठ प्रतिशत थे। वहीं वामपंथी अनुरा कुमार डिसनायके चार दशमलव उनहत्तर प्रतिशत के साथ तीसरे स्थान पर थी। उन्नीस सौ बयासी के बाद ऐसा पहली बार है जब राष्ट्रपति चुनाव में सबसे अधिक दावेदार मैदान में है। 2015 में केवल 18 उम्मीदवारों ने चुनाव लड़ा था। वहीं आयोग के अध्यक्ष महिंदा देशप्रिया ने कहा कि शनिवार को हुए मतदान में पंद्रह दशमलव निन्यानवे मिलियन पात्र मतदाताओं में से कम से कम 80% ने मतदान किया। वहीं कई जगह हिंसा हुई, जिससे कई लोग घायल भी हुए। पेट्रोल के दाम में लगातार पांचवें दिन सोमवार को बढ़ोतरी का सिलसिला जारी रहा, जबकि डीजल के दाम में लगातार छठे दिन कोई बदलाव नहीं हुआ। देश की राजधानी दिल्ली में करीब डेढ़ महीने बाद फिर पेट्रोल का भाव चौहत्तर रुपए प्रति लीटर को पार कर गया। दिल्ली में पेट्रोल चौहत्तर दशमलव पाँच रुपए प्रति लीटर हो गया है। इससे पहले 5 अक्टूबर 2019 को दिल्ली में पेट्रोल चौहत्तर दशमलव चार रुपए प्रति लीटर था। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में बीते दिनों कच्चे तेल के दाम बढ़ने के कारण देश में पेट्रोल के दाम में वृद्धि हुई है। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल में हालांकि सोमवार को स्थिरता बनी हुई थी, लेकिन क्रूड का भाव करीब दो महीने के ऊंचे स्तर पर है। तेल मार्केटिंग कंपनियों ने लगातार पांचवें दिन दिल्ली, कोलकाता, मुंबई और चेन्नई में पेट्रोल के दाम में 16 पैसे प्रति लीटर की वृद्धि की, लेकिन डीजल की कीमत में लगातार छठे दिन कोई बदलाव नहीं किया। हालांकि चारों महानगरों में डीजल के दाम पहले की तरह बने हुए हैं। अंतर्राष्ट्रीय वायदा बाजार इंटरकॉन्टिनेंटल एक्सचेंज पर क्रूड का जनवरी डिलीवरी अनुबंध सोमवार को जीरो दशमलव पाँच फीसदी की नरमी के साथ तिरसठ दशमलव इकतीस डॉलर प्रति बैरल पर बना हुआ था।
जो कि 23 सितंबर के बाद सबसे ऊंचा स्तर है। जब क्रूड का भाव चौसठ दशमलव सतहत्तर डॉलर प्रति बैरल पर बंद हुआ था। America light crude West Texas Intermediate के जनवरी अनुबंध में जीरो दशमलव दो फीसदी की तेजी के साथ सत्तावन दशमलव चौरासी डॉलर प्रति बैरल पर कारोबार चल रहा था। अमेरिका के पूर्व उपराष्ट्रपति जो बाइडेन ने अमेरिका राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप पर निशाना साधते हुए कहा कि जब तक ट्रंप अमेरिका के राष्ट्रपति हैं, देश की सुरक्षा और भविष्य खतरे में है। साल 2020 के राष्ट्रपति चुनाव में डेमोक्रेटिक पार्टी के उम्मीदवार बनने के दावेदार बाइडेन ने कहा, जब तक ट्रंप यहाँ हैं तब तक देश के लिए हम जिस बात और जिन मामलों की चिंता करते हैं उन्हें लेकर अनिश्चितता है। नेवादा डेमोक्रेटिक पार्टी कॉक्स के लिए 100 दिन से भी कम समय बचा है। बाइडेन राष्ट्रपति पद के लिए डेमोक्रेटिक उम्मीदवार बनने के मजबूत दावेदार हैं। लास वेगास में आयोजित एक प्रचार मुहिम में बाइडेन ने गरीबी से जुड़े एक सवाल के जवाब में कहा कि न्यूनतम वेतन 15 डॉलर प्रति घंटा होना चाहिए। इस बीच राज्य में ट्रंप की प्रचार मुहिम के प्रमुख एडम लॉक्सोल्ट ने बाइडेन के बारे में कहा कि 2020 में मतदाता बाइडेन और अमेरिका के लिए डेमोक्रेटिक अति उदारवादी नजरिए को नकार देंगे और इसके बजाय स्वतंत्रता एवं आर्थिक विकास को चुनेंगे। तो ये थी आज की ताज़ा खबरें। कल फिर हाजिर होंगे News Mx के bulletin के साथ। तब तक के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही बेल आइकॉन को जरूर दबाएं। धन्यवाद।